अगर हनुमान जी चिरंजीवी हैं तो कलयुग में कहाँ रहते हैं वे? वो इस समय भी अगर पृथ्वी पर ही हैं तो कहाँ है उनका निवास स्थान? अगर हम रामायण, महाभारत तथा विभिन्न पुराणों का अच्छे से अध्ययन करें तो इस प्रश्न का उत्तर हमें मिल जाएगा। आइए इन महाग्रंथों के संदर्भ से विस्तार से जानते हैं कि हनुमान जी कलयुग में कहाँ निवास करते हैं। श्री राम के अन्य सेवक हनुमान जी अमर, चिरंजीवी और सनातन हैं। उन्हें चिरंजीवी होने का वरदान माता सीता और प्रभु श्री राम दोनों ने ही दिया है। श्री रामचरितमानस सुंदरकांड पद सत्रह में एक चौपाई है, जिसमें माता सीता हनुमान जी को आशीष देते हुए कहती हैं, अजर अमर गुण निधि सुत होहु, करहु बहुत रघुनायक छोहू, करहु कृपा प्रभु अस सुनिकाना, निर्भर प्रेम मगन हनुमाना। अर्थात हे पुत्र, तुम अजर, अमर और गुणों के खजाने हो। श्री रघुनाथ जी तुम पर बहुत कृपा करें। प्रभु कृपा करें, ऐसा कानों से सुनते ही हनुमान जी पूर्ण प्रेम में मगन हो गए। वाल्मीकि रामायण उत्तरकांड के अनुसार भगवान श्री राम जी जब अपनी मानव लीला को संवरण कर साकेत जाने लगे, उस समय उन्होंने हनुमान जी को अपने पास बुलाकर कहा, हे हनुमान, अब मैं अपने लोक को प्रस्थान कर रहा हूँ। देवी सीता तुम्हें अमरत्व का वरदान पहले ही दे चुकी हैं, इसीलिए अब तुम भूलोक में रहकर शांति, प्रेम, ज्ञान तथा भक्ति का प्रचार करो। मेरे वियोग का दुख तुम्हें नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैं अदृश्य रूप में सदैव तुम्हारे पास ही बना रहूँगा तथा तुम्हारा हृदय ही मेरा निवास स्थान होगा। जहाँ भी मेरी कथा तथा कीर्तन हो, तुम वहाँ निरंतर उपस्थित रहना तथा मेरे भक्तों की सहायता करते रहना। इसके अतिरिक्त मेरे भक्तों का कष्ट दूर करने की सामर्थ्य भी तुम्हें प्राप्त होगी। कलयुग में हनुमान जी का इन स्थानों पर है निवास। राम कथा में हनुमान जी का निवास। श्री राम जी के साकेत प्रस्थान के बाद हनुमान जी अपने प्रभु के आदेशानुसार उन्हीं के गुणों का कीर्तन एवं श्रवण करते हुए भूतल पर भ्रमण करने लगे। हनुमान जी का विग्रह राम नाम मय है। उनके रोम रोम में राम नाम अंकित है। जहाँ भी राम कथा या राम नाम का कीर्तन होता है, वहाँ वे गुप्त रूप से सबसे पहले पहुँच जाते हैं और जब तक कथा चलती है वह वहीं रहते हैं। भागवत पुराण स्कंद पाँच अध्याय उन्नीस के अनुसार किम पुरुष वर्ष में आदि पुरुष भगवान श्री राम के चरणों के सानिध्य के रसिक परम भागवत श्री हनुमान जी अन्य किन्नरों के सहित अविचल भक्ति भाव से उनकी उपासना करते हैं। वहाँ अन्य गंधर्वों के सहित उनके स्वामी आरिष्टि शेन भगवान राम की परम कल्याणमयी गुण गाथा गाते रहते हैं। श्री हनुमान जी उसे सुनते हैं और स्वयं भी इस मंत्र का जाप करते हुए इस प्रकार उनकी स्तुति करते हैं। गर्ग संहिता के विश्वजित खंड में लिखा है कि किम पुरुष वर्ष में श्री रामचंद्र जी सीता जी के साथ विराजमान हैं। हनुमान जी संगीत के महारथी अरष्टि शेन के साथ वहां उनके दर्शन के लिए आया करते हैं। अध्यात्म रामायण में भी हनुमान जी का तपस्या के लिए हिमालय किम पुरुष वर्ष में जाकर निवास करने का उल्लेख मिलता है। नारद जी ने भी किम पुरुष वर्ष में हनुमान जी को वन की सामग्री से श्री राम की मूर्ति का पूजन करते हुए और गंधर्वों के मुख से रामायण का गान सुनते हुए देखा था। हनुमान जी ने नारद जी से कहा, मैं श्री राम की मूर्ति का पूजन दर्शन करते हुए यहाँ निवास करता हूँ। अयोध्या में निवास। अयोध्या श्री राम की पुरी है। हनुमान जी इस पुरी में नित्य निवास करके अपने आराध्य श्री राम की सेवा करते हैं। अयोध्या स्थित हनुमान गढ़ी हनुमान जी की सेवा की प्रतीक है। बृहद ब्रह्म संहिता के अनुसार श्री राम के अन्य सेवक महावीर हनुमान साकेत धाम यानी अयोध्या की ईशान दिशा में रक्षक के रूप में सदा विराजमान रहते हैं। महाभारत के वन पर्व अध्याय एक सौ इक्यावन के अनुसार जब भीम द्रौपदी के लिए सुगंधित कमल लेने के लिए गंधमादन पर्वत पर गए, तब वहां उनकी भेंट हनुमान जी से हुई, जो उस समय वहां कदली वन में ही रहते थे। वहां श्री हनुमान और भीमसेन का संवाद हुआ और वहीं हनुमान जी ने भीमसेन को अपने विशाल रूप का दर्शन करवाया था। जब भीमसेन वहां से विदा होने लगे, तब हनुमान जी बोले, वीर, बातचीत के प्रसंग में कभी मेरा भी स्मरण करते रहना। कुरुश्रेष्ठ, मैं इस स्थान पर रहता हूँ, ये बात कभी किसी से ना कहना। ऐसा कहकर हनुमान जी अंतर्ध्यान हो गए। इस वृतांत से हमें ये ज्ञात होता है कि हनुमान जी कलयुग में भी गंधमादन पर्वत पर ही निवास करते हैं और जहां जहां प्रभु श्री राम का नाम लिया जाता है वह वहां उपस्थित रहते हैं। हनुमान जी जीवन मुक्त हैं, सर्वलोकगामी हैं। वे अपनी इच्छा अनुसार कभी भी जाकर अपने भक्तों को दर्शन देते रहते हैं। श्री हनुमते नमः। जय बजरंग बली। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परम पिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।